नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की नई वीडियो में। तो रिसेंटली आपने सुना ही होगा कि new zealand की जो प्राइम मिनिस्टर थीं jacinda ardern, इन्होंने रिज़ाइन कर दिया है अपनी पोस्ट से। लेकिन इसकी असली वजह आखिर है क्या, तो इसके बारे में हम आज इस वीडियो के ज़रिए जानेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ आखिर तक। जैसा कि आप जानते हैं कि jacinda ardern ने अपना जो रेजिग्नेशन था वो अनाउंस किया और उसके बाद काफ़ी सारी हेडलाइंस बनने लग गई एज अ शॉक मूव। लोगों ने ये कहा, कहा जाने लगा कि ये एक, अ, प्रोग्रेसिव ब्रांड ऑफ पॉलिटिक्स है और कुछ लोगों ने इसके लिए उनकी तारीफ भी की और कुछ लोगों ने आलोचना भी की। वो यंगेस्ट फीमेल हेड थी गवर्नमेंट की जब उन्होंने ये सिलसिला शुरू किया था, जिस वक्त वो प्रधानमंत्री बनी थी, और उनका रेजिग्नेशन, अ, से कुछ लोगों को ज़्यादा शौक हुआ और कुछ लोगों को कम शौक हुआ। new zealand के ही कुछ लोगों ने इसके बारे में अपनी अपनी अलग-अलग प्रतिक्रिया दी और, अ, उनकी तरफ से जो बयान आया है जैकिंडा ने कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया, तो उन्होंने ये बयान दिया कि मैं भी एक इंसान हूँ और जितना मैं कर सकती थी उतना मैंने किया। हर इंसान की कुछ लिमिटेशंस होती हैं और वक्त होता है, तो अब ना मेरे पास कुछ देने के लिए है और ना ही मेरे पास वक्त है। उन्होंने ये एक मीटिंग में कहा जो उनकी जो पार्टी है लेबर पार्टी, उसके अंदर उन्होंने ये अपना रेजिग्नेशन अनाउंस किया और 7 फरवरी को उन्होंने ऐसा किया था। 3 साल से भी कम समय तक वो, अ, अपने पद पर बनी रहीं अपनी लैंडस्लाइड विक्ट्री के बाद, जो उ-, उनका सेकंड टर्म था। आर्डन जो कि 42 साल की हैं, उन्होंने, अ, गुरुवार को इस बारे में, अ, जानकारी दी मीडिया को और उन्होंने साथ ही एक टैगलाइन के ज़रिए ये बताया लोगों को, अ, कि उनके पास अब ज़्यादा कुछ है नहीं। उन्होंने कहा no more in the tank, और उसके बाद उन्होंने, अ, कंटिन्यू किया कि, अ, मैं अब कंट्री नहीं चला सकती और मैं स्टेप डाउन कर रही हूँ, अ, फरवरी से पहले। और वो ये भी नहीं चाहती कि री इलेक्शन हो, वो चाहती हैं कि जो इलेक्शन का जो समय था उस समय पर अपना इलेक्शन चलता रहे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अ, क्रिस हिपकिंस जो कि उनकी सरकार के अंदर गवर्नमेंट में, अ, मिनिस्टर रह चुके हैं और उनको टॉप कंटेंट, कंटेंडर भी माना जा रहा है इस जॉब के लिए, उन्होंने, अ, नेक्स्ट डे फ्राइडे को ये बयान दिया कि लेबर लॉ मेकर जो हैं वो उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो, अ, इस बारे में नए कैंडिडेट के बारे में जल्दी से जल्दी डिसाइड करें, लेकिन उन्होंने आगे कुछ भी कहने के लिए, अ, मना कर दिया या इस बात से इनकार कर दिया कि वो इस रेस में शामिल हैं या नहीं। उन्होंने एक बयान दिया कि हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है और हम जानते हैं कि हमें, अ, कैसे डिसीजंस लेने हैं new zealand की बेहतरी के लिए। उन्होंने आगे ये कहा कि they will absolutely know who the next leader is going to be as those conversations finally conclude. उनको ये भी पता है कि अगला लीडर कौन होने वाला है, लेकिन उन्होंने नाम रिवील करने से मना कर दिया और, अ, आखिर में एक डिप्लोमेटिक, अ, तरीके से जवाब दिया कि if a candidate is unable to secure, अ, मतलब जो भी होगा उन, उसके बारे में आपको पता चल जाएगा। और अगर कैंडिडेट जो भी खड़ा होता है इस इलेक्शन में उसके पास 2/3 मेजॉरिटी से कम होते हैं तो, अ, लीडरशिप कॉन्टेस्ट जो है वो आगे वाइडर मेंबरशिप के लिए चला जाएगा।
जो इनका कंक्लूसिव बयान था, जो टोटल इन्होंने मीडिया को बयान दिया new zealand की प्राइम मिनिस्टर ने, उन्होंने कहा कि मैं छोड़ रही हूँ क्योंकि मैं जानती हूँ कि इतने बड़े रोल के लिए के साथ-साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है और रिस्पॉन्सिबिलिटी में आपको ये समझना चाहिए कि आपको कब आप राइट पर्सन है लीड करने के लिए और कब आपको लीड नहीं करना चाहिए। मैं जानती हूँ कि ये जो जॉब है ये मुझसे क्या डिमांड करती है और मैं ये भी जानती हूँ कि मैं अब अ, इसको और ज़्यादा आगे बढ़ाना नहीं चाहती, ज़्यादा नहीं करना चाहती क्योंकि मेरे पास कुछ देने के लिए है नहीं, तो सही यही होगा कि मैं अपने पद को छोड़ दूँ। इट्स दैट सिंपल, इन्होंने ये कहा। अब ज़रा इनकी पार्टी के बारे में बात करते हैं कि जो इनकी पार्टी है द लेबर पार्टी, इसका स्ट्रगल क्या रहा है। तो जब आर्डन ने गवर्नमेंट बनाई थी उस वक्त एक जैकिंडा मेनिया नाम से कैंपेन चल रहा था 2020 में, जो इनका सेकंड टर्म था और काफ़ी ज़ोर शोर से चल रहा था, लेकिन उसकी पॉपुलैरिटी जो है वो हैम्पर हो गई उस वक्त क्योंकि बढ़ी हुई महंगाई और रिसेशन और जो ऑपोजिशन पार्टी थी उनके रिस्पॉन्स की वजह से। उसके बाद आर्डन्स का जो इलेक्शन था एज अ प्राइम मिनिस्टर 2017 में, वो एक वाटरशेड मोमेंट था new zealand की पॉलिटिक्स के लिए अकॉर्डिंग टू ग्रांट डंकन, जो कि एक एसोसिएट प्रोफेसर है मैसी यूनिवर्सिटी में। और उनका जो डिसीजन है स्टेप डाउन करने का, ये एक गेम चेंजर हो सकता है अक्टूबर में आने वाले इलेक्शन के दौरान, ये ऐसा माना जा रहा है। एक कन्वर्सेशन के दौरान डंकन ने, जो प्रोफेसर है, उन्होंने बोला कि जो आर्डन है, जो new zealand की प्राइम मिनिस्टर थी, वो Nationals Christopher Luxon in the preferred PM polls उनसे आगे हैं। और इसका जो नतीजा है वो ये है कि ये नेसेसरी नहीं है कि लेबर पार्टी अपने लीडर के लिए कोई चेंज करे। उन्होंने कहा कि जिस हिसाब से वहाँ परिस्थितियाँ थीं उस हिसाब से उन्होंने एक बहुत ही अ, सही चीज़ करी एक तरीके से छोड़कर, क्योंकि अब नेशनल पार्टी जो ये लेबर पार्टी है इनको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, ये मतलब उनके फेवर में ही जाएगा एक तरीके से। Now the Labour is trailing in the polls, मतलब अब वो पोल में आगे बढ़ रहे हैं। Leadership change does not necessarily jeopardise the party's chance of winning in October. The pandemic social and economic consequences have been so severe that having a fresh new face could help Labour's chances. तो वहाँ ये माना जा रहा था कि जो महंगाई हो रही है और जो कोविड के दौरान जो मिस जो मैनेजमेंट इनका था प्राइम मिनिस्टर का new zealand की, उसकी वजह से ये हट गई हैं और इनकी जगह पे अगर एक फ्रेश फेस इंट्रोड्यूस किया जाएगा तो वो पार्टी के लिए बेनिफिशियल होगा। और इनके बारे में ये भी मान्यता है कि ये इंटरनेशनली ज़्यादा फेमस हैं, ज़्यादा पॉपुलर हैं रादर देन अपने खुद के new zealand में। अ, इनको इंटरनेशनली अक्लेम काफ़ी मिल चुका है, ये रिसीव कर चुके हैं और compassionate handling of the 2019 जो 2019 में मॉस्क मास्केर हुआ था क्रिस्ट चर्च में, जिसमें 51 मुस्लिम वर्शिपर्स की जो है मौत हो गई थी, दुखद मृत्यु हो गई थी और 40 से ज़्यादा जो दूसरे लोग थे वो घायल हो गए थे और उनको उस वक्त काफ़ी प्रेज़ किया गया था उनके डिसीसिव लीडरशिप के लिए during the deadly White Island also known as Whakaari.
वोल्कानो इरप्शन के दौरान। और उन्होंने उस वक्त ये एक्सप्रेस किया अपने आप इस गवर्नमेंट के लिए काफ़ी प्राइड एक्सप्रेस किया था और उसके एक्शंस को लेके उन्होंने काफ़ी बढ़ चढ़कर अपनी तारीफ़ करी थी कि भाई हमने क्लाइमेट चेंज और चाइल्ड पॉवर्टी जैसे मुद्दों में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। और उनका बयान था and we have done it while responding to some of the most serious threats to our nation's health and economic well-being, arguably since World War II, Ardern had said कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद जितने गंभीर खतरे थे उन सबसे हमने बहुत ही अच्छे तरीके से अ, सामना किया है। और उनको ब्रिटिश वॉग और टाइम मैगजीन के कवर पेज पर भी प्रिंट फीचर किया गया था, giving the impression that she was most popular abroad than she was at home. ये इंप्रेशन देते हुए कि वो बाहर ज़्यादा पॉपुलर हैं बजाय अपनी खुद की कंट्री के। और she was a domestic force at one point but her government has been steadily losing ground in polls over the last year according to AFP के डोमेस्टिक लेवल पर उनकी जो पार्टी थी वो काफ़ी ज़्यादा लूज़ कर रही थी ग्राउंड को, उतना ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे थे जितना कि दिखाया जा रहा था। और गार्डियन की एक रिपोर्ट के मुताबिक जो 2022 में पब्लिश हुई थी कि by new polling support for New Zealand Labour Party had dropped to its lowest level, मतलब जितना उनको सपोर्ट मिला था उससे वो लोएस्ट लेवल पे चले गए जब से वो पावर में आए हैं 2017 से। और इससे काफ़ी डिससेटिस्फैक्शन जो है वो ये काफ़ी वजह मानी मानी जा रही है। और डिससेटिस्फैक्शन है हाई कॉस्ट ऑफ लिविंग को लेके, बढ़ते हुए इंटरेस्ट रेट को लेके, और जो क्राइम्स हैं वो बढ़ते हुए हैं, इसकी वजह से वहाँ के आम जनता में उनके प्रति डिससेटिस्फैक्शन है। एक न्यूज़ पोल, पोल के दौरान ये पाया गया कि जो इनकी पार्टी थी लेबर पार्टी, ये एक परसेंट शेयर इसका कम हो गया, अब तैंतीस परसेंट जो है इनके पास पोल रह गया है और ये गवर्नमेंट फॉर्म करने की कंडीशन में नहीं है बिना किसी कोलिशन के, या तो ग्रीन पार्टी या फिर मोरी पार्टी जिनका नौ परसेंट और दो परसेंट का पे अपनी जो इनका पोल है उस पर ये स्टेबल है। और जो राइट विंग है, राइट पोल है, जिसका जिसको लीड कर रहे हैं सेंटर राइट नेशनल पार्टी, उनका वोट शेयर जो है वो बढ़ गया है और उनके पोल जो हैं वो बढ़ गए हैं, increase by its lead one percent, अब थर्टी एट परसेंट हो गया है। While the Libertarian Act Party उसने दो परसेंट से बढ़कर ग्यारह परसेंट पे पहुंच गई है, putting the two parties in a strong position to form a government without the need of additional coalition partners. मतलब ये अगर ये दो पार्टी चाहें तो मिलकर गवर्नमेंट फॉर्म कर सकती है बिना किसी तीसरी पार्टी के इंटरफेरेंस के, और उनको ज़रूरत भी नहीं है। इट्स अबाउट टाइम ये वहाँ के जो लोगों हैं उन, उनसे जब बार पूछा गया तो उन्होंने बताया कि सब समय का खेल है, सब समय की बात है। और उन्होंने इकोनॉमी और फूड प्राइसेस जो इतने महंगे हुए उसको लेकर कुछ काम नहीं किया और इसी वजह से वो चली गई और उनसे मैं हैप्पी नहीं हूँ। ये कहना है कि ईस्टर हैजिस जो कैम्ब्रिज से हैं, नॉर्थ आइलैंड न्यूजीलैंड के, वहाँ से उनका ये बयान है जो सिक्सटी एट ईयर्स के हैं। अब एक और नागरिक हैं क्रिस्टीना सेयर, थर्टी एट टोल्ड, उन्होंने ये बताया कि उनकी नज़र में वो बेस्ट प्रधान Prime Minister थी अपनी कंट्री की, और उन्होंने कहा कि उनको उनके जैसे लोग बहुत पसंद है, उन्होंने काफ़ी केयर की लोगों के लिए और मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा जब।
उन्होंने ये पद छोड़ा और अपना रिज़ाइन दिया। अब इसको एक बर्नआउट एविडेंट के रूप में भी देखा जा रहा है। बर्नआउट का मतलब क्या होता है? जब कोई इंसान बहुत ज़्यादा अब काम करते हुए थक जाए या अपने आसपास के नेगेटिव माहौल को लेकर अ, मतलब ऊब जाए और अपना काम छोड़ दे। इसमें जो थ्री डायमेंशंस देखी जाती हैं, it is characterized by three dimensions. पहला के फीलिंग ऑफ एनर्जी डेप्लीशन और एग्जॉशन, के आप काम को लेकर बहुत थक चुके हैं, आपके आसपास का माहौल जो है वो बहुत ही नेगेटिविटी भरा हुआ है, या फिर आप आपकी जो प्रोफेशनल एफिशिएंसी है वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो गई है। तो ये वजह मानी जा रही है। अब जो कैंडिडेट्स हैं जो इनको रिप्लेस कर सकते हैं वो कौन-कौन से हैं? तो इसके बारे में जो अभी न्यूज़ आ रही है उसमें ये बताया जा रहा है कि जो हिपकिंस हैं, जिनका हमने स्टार्टिंग में जो कन्वर्सेशन आपको बताई थी, वो जो फॉर्मर कोविड मिनिस्टर रह चुके हैं और current education and police minister हैं अ, इनकी गवर्नमेंट के अंदर। और दूसरे नंबर पे हैं किरी एलन, जो करंट मिनिस्टर ऑफ जस्टिस हैं। तो इन दोनों के बीच में जो है काफ़ी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि इन दोनों में से कोई एक ये पद संभाल सकता है। और इसके बाद जो था आर, आर्डन ने मीडिया को ये बोला कि वो न्यूट्रल रहेंगी इस इलेक्शन के दौरान और उनका किसी भी एक तरफ कोई झुकाव नहीं है। I think the most important thing is that we focus on the process, के हम प्रोसेस पर ज़्यादा फॉलो करें, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और it is swift that it ensures that the team is able to move quickly back to focusing on the issue that matters to New Zealanders, she said. के उन्होंने कहा कि ये अच्छी बात है कि जो हमारी टीम है वो मूव ऑन हो गई है, न्यूजीलैंड के लोगों की भलाई के लिए ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, बजाय इसके कि कौन इलेक्शन जीतेगा या कौन नहीं। उन्होंने कहा कि उनको इस बारे में कोई रिग्रेट नहीं है अपनी पोजीशन से डाउन होने के बाद। अब ये तो बात रही न्यूजीलैंड की, लेकिन उसके बाद india में भी काफ़ी बयानबाजी हुई कि go when people ask why Jairam Ramesh as New Zealand prime minister says will quit. तो जयराम जयराम रमेश कौन है? ये कांग्रेस पार्टी के एक नेता हैं। इनको आपने ट्विटर पर काफ़ी देखा होगा, सुना होगा, इनके बारे में काफ़ी बयानबाजी करते रहते हैं मीडिया में। और इनकी तरफ से ये ट्वीट आया कि legendary cricket commentator Vijay Merchant once said, उन्होंने विजय मर्चेंट ने एक बारी कहा था अपने करियर के पीक पर कि जब लोग आपसे कहें जाने के लिए तो आपको चले जाना चाहिए, क्यों कह रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है, ये सब नहीं पूछना चाहिए। Kiwi PM Jacinda Ardern has just said she is quitting following Merchant's maxim, के उन्होंने Jacinda Ardern ने बिल्कुल वही किया है जो विजय मर्चेंट ने जैसा एक अपने बयान में कहा था। और Indian politics needs more like her, तो उनका इशारा किस तरफ था ये उन्होंने क्लियर नहीं किया। इसके बारे में काफ़ी लोगों ने इनकी प्रतिक्रिया भी दी, लेकिन उस पर हम कभी और दिन बात करेंगे। वैसे आपका इस बारे में क्या सोचना है कि ये प्रतिक्रिया किसके लिए इन्होंने दी है और ऐसा क्यों कहा है? आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइएगा।
आपको इस टॉपिक के बारे में जानकर कैसा लगा, आपकी क्या राय है, वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप तक अभी अभी तक आपने नहीं किया है। बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा। जल्दी ही मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।